नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? What's the difference between Asia Pacific and Indo Pacific? मेरे एक स्टूडेंट का भी मैसेज आया निशांत सिंह का, उन्होंने पूछा सर कि ये एशिया पैसिफिक और इंडो-पैसिफिक के बीच में Differences क्या हैं, ज़रा इसको टेकअप करिए। और आज की डेट में जो मैंने एडिटोरियल डिस्कस किया है वहाँ पे मैंने रशिया की फॉरेन पॉलिसी समझाई थी और रशिया की foreign policy with respect to China and India समझाई थी, जिसमें यूएसए का भी एंगल आता है। और रशिया की फॉरेन पॉलिसी साफ-साफ एशिया-पैसिफिक के कंसेप्ट को रिकॉग्निशन देती है, इंडो-पैसिफिक के कंसेप्ट को रिकॉग्निशन नहीं देती है। तो हमारे लिए समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि what's the precise difference between Asia Pacific and Indo Pacific. अगर आप बात करो एशिया-पैसिफिक की, तो वैसे तो आपको यहाँ पे सारी की सारी नीली कंट्रीज एशिया-पैसिफिक का पार्ट लगेंगी, लेकिन आप समझिए टेक्निकली अगर आप ज्योग्राफिकल डेफिनेशन देखोगे एशिया-पैसिफिक की, हालांकि मैं आपको ये भी बता दूं ज्योग्राफिकल डेफिनेशन नहीं देखी जाती इस प्रकार के कंसेप्ट्स में, बट फिर भी एशिया-पैसिफिक मतलब वो हिस्सा, वो एशिया का हिस्सा जो कि पैसिफिक ओशन के साथ बाउंड्री बनाता है, वो एशिया का हिस्सा जो कि कहीं ना कहीं पैसिफिक ओशन के साथ बाउंड्री बनाता है। इस डेफिनेशन में डेफिनेटली इंडिया नहीं आता है, लेकिन इस डेफिनेशन में दो कंट्रीज आ जाएंगी, एक चाइना आ जाएगी और एक रशिया आ जाएगी। लेकिन फिर से समझिए, चूंकि एशिया-पैसिफिक है तो अगर एक ब्रॉड इंटरप्रिटेशन करो तो इंडिया को भी इंक्लूड कर लिया जाएगा। लेकिन अब आप समझो, एशिया-पैसिफिक के साथ एक प्रॉब्लम है और इसीलिए इंडिया इंडो-पैसिफिक को ज्यादा इंपॉर्टेंट देता है, इंपॉर्टेंस देता है, एशिया-पैसिफिक को इंपॉर्टेंस नहीं देता है। एशिया-पैसिफिक में चाइना भी इस पूरे के पूरे मल्टीलैटरल ग्रुपिंग का मेंबर होगा और जिस भी मल्टीलैटरल ग्रुपिंग में चाइना इंडिया के साथ एग्जिस्ट करता है या चाइना इंडिया के बिना एग्जिस्ट करता है, वहां पे चाइना इंडिया को ह्यूमिलेट करने की कोशिश करता है, कहीं ना कहीं नीचे दबाने की कोशिश करता है। वहीं पे अगर आप इंडो-पैसिफिक की बात करें तो इंडो-पैसिफिक के इलाके में वो सारी कंट्रीज आ सकती हैं जो कि इंडियन ओशन के आसपास है या फिर आप कह लो पैसिफिक ओशन के आसपास है। तो इसमें चाइना, इंडिया, यूएसए, रशिया सब आ जाता है। बट आप समझिए, इंडो-पैसिफिक के कंसेप्ट को क्वाड के साथ जोड़ा जाता है और क्वाड में अभी के लिए चार कंट्रीज हैं, यूएस, जापान, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया। ठीक है, तो ये सारी की सारी कंट्रीज या तो इंडियन ओशन के साथ या पैसिफिक ओशन के साथ बाउंड्री बनाती हैं। तो अभी के लिए ये जो इंडो-पैसिफिक वाला कंसेप्ट है इसको जोड़ा जा रहा है किसके साथ? क्वाड के साथ। अगर एक बार के लिए ये पूछें कि एशिया-पैसिफिक के कंसेप्ट के लिए क्या कोई मल्टीलैटरल ऑर्गेनाइजेशन है, तो बिल्कुल है, APEC, Asia Pacific Economic Forum, ठीक है, या फिर sorry Asia Pacific Economic Cooperation Forum, APEC. तो एशिया-पैसिफिक के रीजन को रिप्रेजेंट करता है Asia Pacific Economic Cooperation, represent करना चाहिए, एक ऐसा मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशन है जो कि कहीं ना कहीं एशिया-पैसिफिक को रिप्रेजेंट कर सकता है। और रही बात इंडो-पैसिफिक की, तो इंडो-पैसिफिक चार कंट्रीज को रिप्रेजेंट कर रहा है मेनली क्वाड के थ्रू। लेकिन मैं आपको बता दूं, इंडो-पैसिफिक एक बहुत इवॉल्विंग कॉन्सेप्ट है। एशिया-पैसिफिक भी कोई कंसेप्ट नहीं है, बस एक प्रपोज्ड आइडिया था फाइनेंशियल फील्ड में, सिक्योरिटी फील्ड में।
एक और बात बता दूं, Asia-Pacific कहीं ना कहीं ट्रेड से, कहीं ना कहीं फाइनेंसेस से रिलेटेड था, मैरीटाइम सिक्योरिटी लाइन से रिलेटेड था, बट मिलिट्री एंगेजमेंट कहीं ना कहीं ना कहीं मिसिंग था एशिया पैसिफिक में। Indo-Pacific में मिलिट्री एंगेजमेंट नजर आ रहा है। Indo-Pacific में अंदर ये जो क्वाड है, और बेसिकली क्वाड को और Indo-Pacific को यहाँ पे इंटरचेंजेबली यूज किया जाता है। Indo-Pacific एक ऐसा शब्द है जो कि कहीं ना कहीं यूएस की फॉरेन पॉलिसी में निकला है और इसके पिवट पे है इंडिया। और बेसिकली इंडिया को भी ये Indo-Pacific और क्वाड वाला कंसेप्ट मदद कर रहा है चाइना को पुश बैक करने के लिए। तो ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पे ये क्वाड कह लीजिए, Indo-Pacific कह लीजिए, तो Quad is basically a subset of Indo-Pacific. Indo-Pacific ऐसा कंसेप्ट है जो अभी भी इवॉल्व कर रहा है और Asia-Pacific का कंसेप्ट का कोई मतलब है नहीं, क्योंकि Indo-Pacific के अंदर ये पोटेंशियल है कि वो कहीं ना कहीं चाइना को पुश बैक कर सकता है और Asia-Pacific में तो खुद ही चाइना सबसे मेजर मेंबर की तरह प्रेजेंट रहेगा, तो चाइना को पुश बैक करने वाली बात बन नहीं पाएगी। तो Indo-Pacific का कंसेप्ट और उसके अंदर जो सबसेट है क्वाड्रिलेटरल डायलॉग, ये इस समय पे इतनी इंपॉर्टेंस इसीलिए पकड़ रहे हैं क्योंकि इस क्वाड्रिलेटरल डायलॉग को एक एशियन नेटो की तरह देखा जा रहा है जो कि कहीं ना कहीं पुश बैक कर सकता है। इसीलिए Indo-Pacific और Asia-Pacific के बारे में इतनी बातचीत होती है। रशिया यहाँ पे Asia-Pacific को क्यों सपोर्ट कर रहा है? क्योंकि Indo-Pacific में तो रशिया को मेंबरशिप एक बार को मिल भी जाए, चाइना को तो मिलने वाली है नहीं। और कहीं ना कहीं रशिया चाइना का बहुत बड़ा दोस्त बन के सामने निकल के आ रहा है, क्योंकि रशिया को ऐसा लगता है कि उनको चाइना की तरफ से बहुत सारी फाइनेंशियल हेल्प मिल सकती है। और कहीं ना कहीं यूएस और यूरोपियन कंट्रीज सैंक्शन भी लगाती हैं रशिया के ऊपर, और Indo-Pacific में एक ही कंट्री काम की है इंडिया, और इंडिया जैसे तैसे करके रशिया से वेपन खरीदेगा ही खरीदेगा। तो इसीलिए overall Russia is more tilted towards Asia-Pacific. और वैसे भी इस Asia-Pacific कंसेप्ट का देखिए ज्यादा कोई मतलब है नहीं। आरसीईपी अगर साइन हो जाता है, हालांकि वो साइन होना मुश्किल लग रहा है, तो that is more effective than Asia-Pacific. Okay, यहाँ पे मेन कंसेप्ट Indo-Pacific है। तो difference between Indo-Pacific and Asia-Pacific should be clear to you. Asia ये this Indo-Pacific is very much related to Quad. Indo-Pacific में एक कंट्री काफी डोमिनेंट है, वो है यूएस, और यूएस Indo-Pacific को सक्सेसफुल बनाने के लिए इंडिया के ऊपर काफी बैंक कर रहा है और इंडिया Indo-Pacific को सपोर्ट भी दे रहा है चाइना को पुश बैक करने के लिए। That is why China is having a problem. And चूंकि चाइना और रशिया आज की डेट में बहुत अच्छे दोस्त हो रहे हैं, तो दोनों को प्रॉब्लम हो रही है इस Indo-Pacific से, तो वो Indo-Pacific के अगेंस्ट बोल रहे हैं और Asia-Pacific के फेवर में बोल रहे हैं। हालांकि इस Asia-Pacific वाले आइडिया में कोई दम नहीं है, ये बात एकदम क्लियर रखिएगा।